बोल ने साती हरिडा बोला बोल वोत तो रोपे हरिडा बोल। प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् तो जाहिर तोर पे इंडिया का डिप्टी मेर बनना था इसमें कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी थी लेकिन इन्होंने बदमाशी क्या करी जो चुनाव अधिकारी है चुनाव करने वाला प्रसाइडिंग आफिसर है वो इन्होंने बीजेपी के एक कारेकरता को बना दिया अब बीजेपी का कारेकरता वहां बदमाशी नहीं करेगा तो और क्या करेगा उस बीजेपी के कारेकरता ने वोट तो डलवाई लेकिन जब काउंटिंग करने बैठा तो यह प्रेक्तिस है कि बहुए सारी पार्टियों के जो एजेंट है वो सामने आके बैठते हैं और हर वोट देखा जाता है उसने एक भी काउंटिंग एजेंट को अपने सामने नहीं बैठने दिया सब को भगा दिया सब को भगा दिया उसने और उसने खुदी काउंटिंग करी और काउंटिंग करते डाइम उसने इंडिया गठिबंदन के आठ वोट उसमें गलत सलत निशान लगा के उनको इन्वैलिड कर दिया तो हमारे 20 वोट थे 20 में से 8 इन्वैलिड कर दिये 12 वोट पड़े हमारे और उनके कहता है 16 वोट पड़े सारे हमारे इन्वैलिड हो गए जैसे केवल हमारे वालों कोई वोट पे निशान लगाने नहीं आते उनके वालों को आता है अंदर से एक करमचारी ने हमें बताया है कि उनके भी 16 वोट नहीं पड़े थे, उनके 13 वोट पड़े थे, अब किसी को नहीं पता कितने वोट पड़े, किसी को नहीं पता किसके कितने वोट पड़े, काउंटिंग एजेंट तो था ही नहीं, और उस चुनाव अधिकारी ने नतीजे घोशित कर दिये कि भीजेपी का मेर बन गया उनकी किसमत खराब थी वहां चारों तरफ कैमरे लगे पड़े थे उस कैमरे में वो चुनाव अभिकारी इंडिया गटबंधन के वोटों के उपर काटे मारता हुआ निशान लगाता हुआ उसके अंदर कैप्चर हो गया उसके अंदर दिखाई दे रहा है और यह वीडियो पूरे देश के अंदर फैल गया हुआ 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 ह